शिव टाइम दे सारे दर्शकें गी मेरा राम राम। मैं डिंपल वर्मा, डिस्ट्रिक्ट कठुआ, तसील बिलावर च खड़ोता इसलै पंचायत पल्लन दे बिच। बड़ा अफसोस कन्नै बोलना पौंदा कि जिस बेल्लै गौरमैंट दी तरफा कोई बी स्कीम निकलदी ऐ जां फिर कोई बी डिपार्टमैंट च अगर कम्म आंदा नी, ते जिस बेल्लै ओह् कम्म जिसलै आन ग्राउंड जीरो पर नेईं होंदा और उस कम्म गी लेइयै कोई ना कोई रुकावटां जेह्कियां ओह् अग्गें पिच्छें जिसलै आई जंदियां तां ओह् कम्म जेह्ड़ा ओह् सिरै निं चढ़दा। इ'यां गै इक कम्म जेह्का हॉस्पिटल दा केह्ड़ी पंचायत पल्लन च, लेकिन फारेस्ट डिपार्टमैंट जेह्का अपनी ओह् भूमिका जेह्की ओह् ठीक निं नभाई जा दा ऐ। एह् कोह्दा कहना, इ'नें लोकें दा कहना इ'यै। केह् गल्ल ऐ, केह् गल्ल निं ऐ। इ'यां गै फारेस्ट डिपार्टमैंट दी इक नाकामी जेह्की ओह् सामनै आवा दी गौरमैंट डिग्री कालेज रामकोट गी लेइयै। उत्थै बी फारेस्ट आह्ले डिपार्टमैंट आह्ले जेह्की ओह् फारेस्ट क्लीयरेंस निं कीती। और इ'यां गै सेम कंडीशन जेह्ड़ी जेह्ड़ी हॉस्पिटल गी लेइयै आवा दी। अगर एह् हॉस्पिटल खु'ल्ली जंदा, अगर एह् हॉस्पिटल अगर बनी जंदा, तां इस हॉस्पिटल दे बिच जेह्के गरीब लोक न, जेह्ड़े इत्थुआं दे पल्लन, परनाला जां फिंतर दे लागै दुआगे दे जेह्के लोक नी, इ'नें लोकें दे बच्चें दा जेह्ड़ा ओह् इत्थै ट्रीटमैंट होई सकदा हा और उ'नें लोकें दा ट्रीटमैंट होई सकदा गरीब लोकें दा, ना कि जेह्ड़े जम्मू दा बैठियै बड्डे बड्डे दिग्गज ऑफिसर न जां दिग्गज नेता न, उं'दा ट्रीटमैंट होना। लेकिन अज्ज ओह् हॉस्पिटल जेह्ड़ा इस बेल्लै स्टे उप्पर ऐ और कम्म जेह्का नुहाड़ा रुके दा, केह् वजह, केह् वजह नेईं ऐ। मेरे कन्नै स्थानी लोक बी हैन। अच्छा महाराज, केह् गल्लबात होई अज्ज जेह्ड़ा ओह् तुसें इक मीडिया दा स्हारा लैता कि केह् गल्लबात ऐ भला?
डिंपल जी, मैं थुआढ़ा बड़ा बड़ा जेह्ड़ा ऐ मशकूर ऐ, शुक्रगुजार ऐ कि मीडिया ही इक ऐसी जेह्ड़ी इक साढ़ी टीम ऐ मीडिया दी, जेह्ड़ी साढ़ी गरीब लोकें दी आवाज़ गी उजागर करदी ऐ। जेह्ड़े गरीब लोकें दी सुनदा कोई नहीं, ब्यूरोक्रेट्स जां पॉलिटिशियन, एह् सब अपनियां रोटियां सेकी जा'रदे न। तां मैं तुसें अपने आप गी रूबरू करांगा कि मेरा नाम मोहिंदर सिंह है, मैं पलन पंचायत का निवासी हूँ और सोशल एक्टिविटीज़ भी हूँ। सोशल कामों में ज़्यादा मैं तवज्जो देता हूँ। कहीं भी हो, ये पलन की बात नहीं है, पलन से बाहर भी कहीं हो, मैं सब जगह जो है जस्टिस बात करता हूँ और जस्टिस लोगों का साथ देते हैं, चाहे किसी भी किस्म के लोग हों। तो मेरा मानना ये है कि मैं दिल की गहराइयों से आपका स्वागत करता हूँ। तो बात यह है कि यहाँ हमारी एक एन टी पी एच सी जो कि मेरे पास एक सैंक्शन आर्डर है, ये मैं आपको बताऊंगा। Construction of N T P H C Palan, Palan के लिए है ये, विलेज पलन के लिए। तो यहाँ तो हमने ये लैंड जो है, ये मेन रोड धार रोड है, जो कि कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक जुड़ता है। यहाँ से आम टूरिस्ट भी गुजरता है। और जहाँ हमारे जो क्लोज नियरेस्ट जो पंचायतें हैं, वो चार पंचायतें यहाँ, चार पंचायतों को भी यहाँ बेनिफिट है। मैं आपके माध्यम से ये सरकार को ये रूबरू इस चीज़ से करवाऊंगा कि ये एनटीपीएचसी पलन के लोगों की जागीर नहीं है, ये आम अवाम की जागीर है। पूरे ये यूटी जो बनी है यूनियन टेरिटरी में, यहाँ बहुत से टूरिस्ट भी गुजरते हैं इस रास्ते से। कोई भी किसी किस्म की कोई घटना हो जाती है, कल को यही एनटीपीएचसी जो है वो एक्सीडेंटल हॉस्पिटल में कन्वर्ट हो जाएगी, तो कितना बेनिफिट है। और बिल्कुल मेन रोड पर है। तो हमारा मानना है सरकार से कि ये तो चलो रेवेन्यू डॉक्यूमेंट्स में ये पूरा कंप्लीट हमें श्योर दिया हुआ है उन्होंने, कोई इसमें हमें डिफिकल्टीज नहीं है, लेकिन
मगर रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने अपनी पूरी भूमिका निभाई दी है।
बिल्कुल रेवेन्यू डिपार्टमेंट की तरफ से हमें कोई शिकवा शिकायत नहीं है, क्योंकि रेवेन्यू डिपार्टमेंट में ये खसरा नंबर 94 है, ये पूरी लैंड जो हमें आइडेंटिफाई करके दे दी है और इवन के हमें एनओसी भी इसका दे दिया तहसीलदार साहब ने। लिहाजा जो डीएफओ का एनओसी है, पहले दिन वो हमें एनओसी देते हैं कि हमारा जो फॉरेस्ट है वो स्टेट लैंड से 100 मीटर की दूरी ईस्ट की तरफ है। तो वो सर बोर्ड लगा हुआ सामने, आप अपना कैमरा लगाइए, ये सामने बोर्ड 100 मीटर की, ये आरओ भी है ईस्ट की साइड, ईस्ट की साइड ये 100 मीटर दूरी पर फॉरेस्ट है। तो पहले दिन ये डीएफओ साहब हमें ये देते हैं, ये इनकी एनओसी है, ये डीएफओ साहब ने हमें दी हुई है कि 100 मीटर दूरी पे है। तो हम जब एडीसी साहब के पास जाते हैं, कुछ हमारे गांव की लोगों की इतनी सरकार से हमें ये ये चीज़ मिली है, हम सरकार एलजी साहब से बड़े हम मुखातिब हो रहे हैं कि एलजी साहब आपने इतनी बड़ी डिमांड थी पुरानी हमारी, लेकिन हमने ये जो आपने दी है, आपके बड़ा हम शुक्रिया अदा करते हैं, दिल की गहराइयों से ये सभी लोग आपका शुक्रिया अदा करते हैं। तो हमें यहाँ डिफ़िकल्टीज आई कि हम चाहते थे कि थोड़ा हम भी अपने गांव के लोग थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन करके इस लैंड को अच्छे तरीके से बनाएं, ताकि ये आने वाले तमाम जो आ, हमारे ब्यूरोक्रेट्स लोग हैं कोई देखें तो उनको भी पता चले कि नहीं यार यहाँ कोई लोकेलिटी है। एक्चुअली क्या ये इश्यूज चुकाते हैं, ये स्टेट लैंड है, किसान क्यों इसको कल्टीवेटेड बनाएगा? बना सकता है वो तो, सरकार उसकी अथॉरिटी नहीं देगी। तो छोटी मोटी झाड़ियाँ झूड़ियाँ तो निकलती रहती हैं, उसमें क्या वो स्टेट लैंड को हम उसको कल्टीवेटेड लैंड थोड़ा बना सकते हैं, हमारी मालकी थोड़ी है, या सरकार परमिशन थोड़ी देती है कि आप यहाँ कोई
कोई अगर कोई भी अगर बिल्डिंग बना दी कुसै इक बंदे कोल उसदा कब्जा नहीं करना, गौरमेंट दी बिल्डिंग बना दी और लोकें आस्तै गै बना दी ही ना ओह्।
बिल्कुल सर, ये सरकारी लैंड है और सरकार जो रेवेन्यू है, डीसी साहब ने हमें पूरी इसकी अथॉरिटी दे रखी है, लेकिन फॉरेस्ट ने के रेंजर साहब ने क्या किया, दूसरे दिन इसका वो विदड्रा कर दिया, ये एनसी को जो एनओसी है उसको विदड्रा कर दिया। तो हमें ये समझ नहीं आ रही है, एडीसी साहब बोलने लगे यार उन्होंने विदड्रा कर दिया। मैं sir what is the reason? एक तरफ डीएफओ साहब एनओसी दे रहे हैं तो ये रेंजर साहब कौन होते हैं उसको विदड्रा करने वाले?
जबकि इसका जीपीएस वगैरह कंप्लीट कटा हुआ है, यहाँ कोई फ्रॉड नहीं है ये। तो इस किस्म से ये लोग हरास कर रहे हैं। मैं आपके माध्यम से ज़रूर सरकार तक ये आवाज़ बुलंद करूंगा कि फॉरेस्ट को आपने जितनी जो पावर दे रखी है ना, इतनी पावर इनको मत दइए। ये फॉरेस्ट जो है ये हम लोगों की देन है, हम लोग इसकी सुरक्षा करते हैं, समर के मौसम में आग से बचाते हैं, नहीं तो ये आग में जलकर राख हो जाए फॉरेस्ट। लेकिन ये हमारे लोगों की देन है। 24 आवर हमारे लोग इस फॉरेस्ट की हिफाजत करते हैं। इनके पास एम्प्लॉयड कितने हैं? गिने चुने तो दो, एक दो एम्प्लॉयड हैं इनके डिवीज़न में, मेरा हाल लगता नहीं मुझे 10 एम्प्लॉयड भी हों। कौन इसकी हिफाजत करता है जो हज़ारों एकड़ की ज़मीन में फॉरेस्ट फैला हुआ है? हम जानते हैं फॉरेस्ट का एनवायरनमेंट क्या होता है, ये लोग ने हमें सिखाएं। लेकिन अगर इन्होंने इस विदड्रा एनओसी को वापस नहीं लिया तो आपके माध्यम से सरकार तक हम इतनी हेजिटेशन करेंगे कि ये इनकी वर्दियों की जो फीतियां हैं वो निकल जाएंगी। ये बिल्कुल 420 कर रहे हैं हमारे साथ। हम डॉक्यूमेंट्री बात करते हैं, फेक बातें नहीं करते हैं डिम्पल जी, आपके माध्यम से डॉक्यूमेंट्री हमारे पास प्रूफ है। एक साइड एनओसी डीएफओ साहब दे रहे हैं, उनका रेंजर दे रहा है, विदड्रा कर रहा है। Who is ranger? Division का मालिक डीएफओ है या रेंजर है? हम पूछना चाहते हैं ये सरकार से। तो इस किस्म की जितनी भी रोडें पीएमजीएस की निकली हैं, जिनको जितनी इनको ज़रूरत थी लैंड की, उन्होंने उससे 4 गुना फॉरेस्ट की लैंड, लैंड को बर्बाद कर दिया। वहाँ छोटी छोटी प्लांटेशन जो तो है दब दिया मलबे के नीचे। तब इनको नहीं पता लगा कि इनका डंपिंग पॉइंट कहाँ है, तब नहीं इनको फॉरेस्ट की फिक्र आई। इस किस्म का फॉरेस्ट का रसूख है। मैं माननीय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से भी ये आग्रह करूंगा कि इस किस्म के फॉरेस्ट को पावरफुल मत बनाएं। लोग जानते हैं फॉरेस्ट का महत्व क्या होता है, फॉरेस्ट का एनवायरनमेंट कितना जरूरी है हमारी इस जग जीवन के लिए, हम बेहतरीन जानते हैं। लेकिन ये हमारी एंटी बीएचसी है, इसके लिए हम बिल्कुल फाइट करेंगे और फाइट करके हम ले लेंगे इसको, ये छोड़ेंगे नहीं।
अच्छा, एह् जिन्ने एह् जो बी गल्ल बोला दे न, क्या तुस एग्री नहीं इं'दे उप्पर भला? हैं? हून में एलजी साहब जी, में थुआढ़े अग्गें बी रिक्वेस्ट करना ते खास करके डिस्ट्रिक्ट कठुआ दी एडमिनिस्ट्रेशन अग्गें बी रिक्वेस्ट करना, डीसी साहब अग्गें बी रिक्वेस्ट करना कि इक ते साढ़े इ'नें बिलावर आह्ले लोकें गी कोई बी कम्म नेईं थ्होंदा जां कोई बी फंड्स बिच्चा अगर, अ, कोई बी कम्म आंदा जां कोई बी बिल्डिंग दा कम्म आंदा ना, सब तो ज़्यादा जेह्की ओह् डिपार्टमेंट च जेह्ड़ी ओह्, अ, उतला फुतली बजांदे केह्ड़े ओह् जेह्के फारेस्ट डिपार्टमेंट न, क्योंकि महाराज फारेस्ट डिपार्टमेंट जेह्के ओह् क्लियर निं करियै दिंदे न। में फिर बी डीएफओ कठुआ अग्गें रिक्वेस्ट करना कि इस जगह उप्पर जरूर नज़र पान, इ'नें लोकें दी जरूर मसले गी सुनन, इस उप्पर गौर करन, इसी जेह्का गैहराई कन्नै दिक्खन, तां कि जेह्की बिल्डिंग इत्थै त्यार होनी ऐ नी, उस बिल्डिंग दे बिच इत्थुआं दे जेह्के गरीब लोक नी, उं'दे बच्चें दा इलाज होना। होई सकदा केईं बारी जेह्के औंदे जंदे मौकी तुस बी इस बिल्डिंग गी अगर दिक्खो तां इ'नें लोकें दी जेह्की ओह् डेवलपमेंट बी होनी ऐ, क्योंकि इस रोड दा धार रोड, धार मानपरा रोड ऐ। में जनता अग्गें रिक्वेस्ट करना कि अपनी राय जरूर कमेंट्स बाक्स बिच जरूर देओ। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।